हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं DRx Devesh Pal और आज की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग 11th class का दूसरा चैप्टर देखने वाले हैं। पहला चैप्टर हम लोग फिनिश कर चुके हैं, यानी एंड कर चुके हैं, समाप्त कर चुके हैं। तो लेक्चर अगर वो आप लोगों ने नहीं देखे होंगे, मतलब वो NCERT रीडिंग वाले वीडियो आपने नहीं देखे होंगे, तो आप जाके देख सकते हो पहला चैप्टर। आज से हम लोग जो है दूसरा चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जीव जगत का वर्गीकरण, यानी कि जीव जगत का वर्गीकरण। क्लियर है, जिसको हम लोग कहते हैं बायोलॉजिकल classification. क्लियर है, चलो तो इसको देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे क्या क्या देखना है, एक ये हम लोगों को इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, तो देखो एक ओवरव्यू मिल जाता है ना हम लोगों को चैप्टर का, तो वो पढ़ने में ईजी जाता है। पहले हम लोग क्या देखेंगे इसमें, मोनेरा जगत, फिर एक प्रोटिस्टा जगत यानी kingdom, fungi kingdom, Plantae kingdom, animal kingdom, Animalia kingdom. ठीक है, तो इसका छोटा छोटा मतलब जो है ना, यहाँ से हमें इन तीनों, ये तीन चैप्टर, तीन किंगडम को यहाँ पे कवर करना है। क्लियर है। फिर प्लांट किंगडम का अलग चैप्टर है और एनिमल किंगडम का अलग है, लेकिन थोड़ा बहुत ओवरव्यू यहाँ पे दिया हुआ है। फिर वायरस, वायराइड और लाइकेन। क्लियर है, चलो तो वन बाय वन हम लोग देखते हैं। तो सभ्यता के आरंभ में, मुझे ऐसा ही लग रहा था कि एनसीईआरटी ऐसे ही कुछ स्टार्ट करेंगे चैप्टर को। सभ्यता के आरंभ से, सभ्यता से सॉरी सभ्यता के आरंभ से ही मानव ने सजीव प्राणियों के वर्गीकरण के अनेक प्रयास किए, यानी बार बार उन्होंने कोशिश की। वर्गीकरण के ये प्रयास वैज्ञानिक मानदंडों की जगह सहज बुद्धि पर आधारित हमारे भोजन, वस्त्र एवं आवास जैसी सामान्य उपयोगिता के वस्तुओं के उपयोग की आवश्यकताओं पर आधारित थे। ठीक है, मतलब हम लोगों ने क्या किया, देखो हुआ ये कि मान लो कि ये एक दुनिया है, केजीएफ वाली दुनिया नहीं, ये एक दुनिया है, यहाँ पे पेड़ भी है, पौधे भी है, जीव भी है, जंतु, बहुत सारी चीज़ें। तो इसको डिवाइड तो करना ही था, वर्गीकृत तो करना ही था, तो कैसे करें, तो कुछ मापदंड बनाए गए, जैसे कि सहज बुद्धि पर आधारित, यानी बुद्धि के पे आधारित, जैसे कि वो भोजन क्या करते हैं, वस्त्र कौन से पहनते हैं, यानी कपड़े कौन से पहनते हैं, आवास वो कहाँ रहते हैं, ऐसी वस्तुओं पे जो है ध्यान दिया गया और उनकी आवश्यकता पे जो है ध्यान दिया गया और इसी पे ही आधारित किया गया कि यहाँ पे किसको कौन से वर्गीकरण में यानी वर्ग में रखा जाएगा। क्लियर है, चलो आगे देखते हैं। इन प्रयासों में एक तो ये पता नहीं पेन बड़ी दिक्कत देता है, इन प्रयासों से सो वन मिनट, वन मिनट, इन प्रयासों में जीवों के वर्गीकरण के वैज्ञानिक मानदंडों का उपयोग सर्वप्रथम अरस्तु जी ने किया था। ठीक है, जब भी वर्गीकरण की बात आती है तो सबसे पहले अरस्तु जी आए थे। उन्होंने पादपों को सरल आकारिकी लक्षणों के आधार पर, देखो उन्होंने लक्षण देखे किसके, आकार के, कि जो पौधे हैं उनका आकार क्या है, तो वृक्ष, झाड़ी एवं शाक में वर्गीकृत किया। तो ये हमको पहला मिल गया वर्गीकरण, ये याद रखना है। सो वन मिनट, ये है अरस्तु, याद रखना अरस्तु जी ने जो है तीन कैटेगरी में डिवाइड की गई। कौन सी कौन सी, एक तो वृक्ष, वी लिख दूँ, दूसरा झाड़ी, झाड़ी यानी जे, और शाक यानी, शाक यानी क्या होता है, शाक यानी सब्जी जिसे हम लोग खाते हैं। तो और यहाँ पे झाड़ी क्या होती है, तो झाड़ी आपने देखी होंगी अगर आप गांव में रहते हो तो, झाड़ियाँ यानी जिससे एक बाउंड्री बनाई जाती है, कांटे कांटे होते हैं उसमें, और कोई व्यक्ति जब उसमें इंटर कर जाता है तो बहुत जगह से जो है लक्ष्मण रेखा खिंचाती है और जो है थोड़ा थोड़ा ब्लड आता है, मज़ा आता है ना, कभी करके देखना। तो ये स्कूलों में आप लोगों ने किया होगा। तो अरस्तु जी ने जो है तीन कैटेगरी में इन्हें वर्गीकृत कर दिया, जबकि उन्होंने प्राणियों का वर्गीकरण लाल रक्त की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति के आधार पर किया। ठीक है, तो ये समझ में आ गया कि आपको कि जो अरस्तु जी थे, ठीक है, इन्होंने क्या किया, तो यहाँ पे दो कैटेगरी बनाई। ठीक है, सो वन मिनट, दो कैटेगरी में बना देता हूँ। दो कैटेगरी कौन कौन सी, एक तो प्लांट वाली और एक एनिमल वाली। तो प्लांट में क्या हम लोग बात करते हैं, तीन में डिवाइड किया इन्होंने, क्या क्या, वृक्ष, झाड़ी और शाक। जबकि एनिमल की बात करें तो इन्होंने देखा कि किसमें जो आरबीसी है यानी कि लाल रक्त कणिकाएं जो है या कोशिका जो है किसमें उपस्थित है और किसमें उपस्थित नहीं है, उसके आधार पे इन्होंने जो है डिवाइड कर दिया। क्लियर है, तो ये अरस्तु जी का वर्गीकरण हमको समझ में आ गया। इसके बाद बात करते हैं लीनियस काल की। तो लीनियस के काल की बात करते हैं, जो कैरोलस लीनियस थे। कैरोलस लीनियस के काल में सभी पादपों और प्राणियों के वर्गीकरण के लिए द्विजगत पद्धति विकसित की गई। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, कई बार पूछते हैं कि जो लीनियस हैं ये याद रखना, इन्होंने जो है द्विजगत पद्धति दी, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, जिसमें उन्होंने क्रमशः प्लांटी यानी पादप एवं एनिमेलिया यानी कि प्राणी जगत में वर्गीकरण किया। तो इन्होंने दो जगत बनाए, एक तो प्लांट जगत और एक जंतु जगत। क्लियर है। इस पद्धति के अनुसार यूकैरियोटिक यानी कि ससीम केंद्रीय, याद रखना कई बार टर्मिनोलॉजी ऐसा पूछते हैं, तो यूकैरियोटिक को हम लोग और क्या कहते हैं, ससीम केंद्रीय, एवं प्रोकैरियोटिक असीम केंद्र की। अच्छा, ऐसा क्यों लिखा, सम, ससीम केंद्र की यानी इसमें विकसित केंद्रक होता है। क्लियर है, ये सेल बायोलॉजी में पढ़ा चुका हूँ तो आप जाके देख सकते हो। ये विकसित केंद्रक होता है, जबकि प्रोकैरियोटिक में जो है ना अविकसित केंद्रक होता है, इसलिए इसको असीम केंद्रकी कहते हैं। एक कोशिका, एक कोशिक एवं बहुकोशिक तथा प्रकाश संश्लेषी जैसे हरित शैवाल एवं अप्रकाश संश्लेषी कवक के बीच विभेद स्थापित करना संभव नहीं था। क्लियर है। तो यहाँ पे जो है अभी तक के तो इन्होंने यही डिवाइड किया पादप जगत और एनिमल। और एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषण कौन करता है, कौन अप्रकाश संश्लेषण होता है, इनके बीच में विभेद यानी कि डिफरेंस करना अभी जो है संभव नहीं था, इसलिए इन्होंने दो ही कैटेगरी बनाई। इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे पादपों एवं प्राणियों पर आधारित यह वर्गीकरण आसान एवं सरलता से समझ समझे जाने के बावजूद बहुत से जीवधारियों को इनमें से किसी भी वर्ग में रखना संभव नहीं था। ठीक है, मतलब कुछ ऐसे यहाँ पे पादप और प्राणी थे पर आधारित यह वर्गीकरण आसान एवं सरलता से समझने के बावजूद बहुत से जीवधारी ऐसे थे ना तो उनको प्लांट में रखा गया ना तो एनिमल में। क्यों? क्योंकि जो नियम बनाए गए थे वो उसको फॉलो नहीं कर रहे थे। क्लियर है, मतलब उसके अंतर्गत नहीं आ रहे थे। इसके बाद हम लोग बात करते हैं, इसी कारण अत्यंत लंबे समय से चली आ रही वर्गीकरण की द्विजगत पद्धति अपर्याप्त सिद्ध हो रही थी। ठीक है, अपर्याप्त यानी देखो दो ही थे, एक तो प्लांट और एक एनिमल। अब कुछ को प्लांट में डाल दिया गया, कुछ को एनिमल में, लेकिन बहुत सारे लोग बच जा रहे थे। इसलिए समझ में आया कि ये जो वर्गीकरण है ये पर्याप्त नहीं है, कुछ और जो है वर्गीकरण करना पड़ेगा, कुछ और कैटेगरी को बनाना पड़ेगा। तो इसके अतिरिक्त वर्गीकरण के लिए आकारिकी के साथ साथ कोशिका संरचना यानी कोशिका की जो संरचना होती है, कोशिका भित्ति के लक्षण क्या होने चाहिए, पोषण की विधि क्या होगी, आवास क्या होगा यानी कहाँ रहेंगे वो, प्रजनन की विधि क्या होगी, प्रजनन यानी जनन की, संतान को उत्पन्न करने की यानी बच्चे को जन्म देने की, या फिर ये सॉरी एवं हम बात करें विकासी संबंधों को भी समा समाहित करने की आवश्यकता महसूस की जाने लगी, यानी इन लक्षणों को भी देख के जो है वर्गीकरण किया जाना चाहिए। इसके बाद हम लोग बात करते हैं तो अतः समय के साथ साथ सजीवों के वर्गीकरण की पद्धति में अनेक परिवर्तन आए। पादप एवं प्राणी जगत के वर्गीकरण की इन कठिन पद्धतियों जिनमें सम्मिलित समूहों और जीवधारियों में होने वाले परिवर्तन शामिल थे कि उनमें क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं, सदा ही समाविष्ट रहे यानी कि उसमें जुड़े रहे। इसके अतिरिक्त जीवधारी के विभिन्न जगत की संख्या एक एवं उनके लक्षणों की विभिन्न वैज्ञानिकों द्वारा अलग-अलग व्याख्या की गई, यानी अलग-अलग वैज्ञानिकों द्वारा स्टडी की गई। फिर इसके बाद हम लोग बात करते हैं तो फिर क्या हुआ कि पांच जगत किंगडम हमको मिला इस तरह से, अभी शायद बताया जाएगा, तो ये तो फिर फाइव किंगडम आएगा। ठीक है, तो अभी तो ठीक है, आज हम लोगों ने दो चीज़ पढ़ी, टाइम पहले देख लें हम लोग। हाँ चलो ठीक है, इंट्रोडक्शन है आज चैप्टर का, तो आज इतना ही हम लोग पढ़ेंगे। तो इसमें हम लोगों ने क्या देखा, देखो एक तो लीनियस का हम लोगों ने वर्गीकरण देखा कि इन्होंने प्लांट और एनिमल को दो कैटेगरी में डिवाइड किया।
प्लांट और एनिमल। एनिमल को किसके बेस पे किया? आरबीसी, कि आरबीसी किस में होंगी और किसमें नहीं होंगी। और यहाँ पे प्लांट को तीन कैटेगरी कौन कौन सी थी? तो हमारी थी वृक्ष, झाड़ी और क्या थे हमारे साग। साग यानी क्या होता है? सब्जियाँ। क्लियर है? तो ये अरस्तु जी ने वर्गीकरण किया था। इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, फिर कौन आए? लीनियस साहब आए। तो लीनियस साहब ने जो है दो हमको दिया, प्लांट जगत और एक एनिमल। क्लियर है? फिर बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगी, बहुत सारे जीवों को जो है ना तो प्लांट में रखा गया ना ही एनिमल में रखा गया। तो यहाँ पे कुछ लक्षण बताए गए कि पोषण देखना चाहिए, आवाज़ देखना चाहिए, जनन देखना चाहिए, कोशिका की भित्ति क्या होंगी, कोशिका की संरचना क्या होंगी। इसके आधार पे अभी जो है सिर्फ व्याख्या चल रही है। अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि फाइव किंगडम classification कैसे आया। क्लियर है? तो आज के लिए इतना ही। आपको पता है क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है सबसे पहले और कमेंट्स करके बताना है क्या आपको क्लास समझ में आ रही है, नहीं आ रही है। अगर क्लास समझ में आ रही है, हेल्पफुल है, तो आपको कमेंट्स बॉक्स में यस टाइप करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना है, क्योंकि जब हम दूसरों की हेल्प करते हैं तो नेचर हमारी हेल्प करता है। और चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबा दो, ताकि ऐसे वैल्यूबल वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले सब आपको मिलते रहे, ताकि एक भी क्लास आपकी मिस ना हो सके। क्लियर है? तो बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, इसी तरह हंसते हुए, मुस्कुराते हुए, लाइफ में आगे बढ़ते हुए और कुछ नया नया सीखते हुए। तो जब तक ले thank you, bye bye and go for success.